हैलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पर दोस्तों आज का ये वीडियो काफी ज्यादा कमाल का होने वाला है आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अगर आप अपने मोबाइल का लॉग भूल गए हैं कोई भी लॉग हो पैटर्न प पाले फोन से खोल के दिखाऊंगा इसको टच भी नहीं करूंगा और यह जो लॉग है ठीक है यह जो पैटर्न मैं भूल गया हूँ यह पैटर्न एटोमेट्रिक बाइपास हो जाएगा हट जाएगा तो दोस्तों काफी कमाल की ट्रिक आप इस वीडियो को कमप्लीट देख प्लीड़ को लाइक करना है प्लीज इस वीडियो को एक लाइक जरूर देना और आप इस वीडियो को Hye करना और आपको सब्सक्राइब करके चैनल को सब्सक्राइब करना है अगर आप ऐसा करेंगे तो जैसे मैं कोई नई वीडियो डालूगा और नोटिफिकेशन मिलेगा और आप हमारी वीडियो को सबसे पहले देख पाएंगे अब दोस्तों आपको आना नीचे कॉमेंट इसे में में कॉमेंट करके बता सकती है तो चलिए शुरू करती है आज का ये वीडियो तो दोस्तों आप देख सकते हैं ذb जो एक है भूल चुके है इसका लॉक्त क्या है मैं पता नहीज देख सकते हैं तो अब समय के लिए लाग वो जाएगा तो दोस्तो essas हम और हे जो आपने इस फोन में इमेल डाला था प्ले स्टor में इमेल मेंयी मैडि की जरूरत है तो आपको तो यादी होगा आपका फोन है आपको इमेल आइडी याद होगा तो आपको इमेल आइडी बस मतलब डूर के रखना है ठीक है तो बस आपको इमेल आइडी याद रखना है अब आपको क्या करना है मैं इस फोन को जड़ा नीचे रख देता हूं आपको अपने फोन में आना ह तो email ID हुआ आ जाएगे तो आपको ऊपर क्लिक नहीं करना है बलकि आपको sign in a guest पर क्लिक करना है जैसे आप क्लिक करेंगे अब आप देख सकते हैं यहां पर एक नया page open हो गया है कुछ इस तरीके से तो दोस्तों आपको क्या करना है आपको इस phone का email ID यहां पर डालना है तो भी याद होगा तो आपको डाल देना है ठीक है तो हमने डाल दिया email ID अब यहां पर हम password डाल देते हैं तो हमने password भी डाल दिया अब हम करते हैं next तो जैसे आप next करेंगे आप देख सकते हैं कि इसने बता दिया कि हमारा mobile कौन सा है कितना percent charge आप देख सकते हैं कि इसने सब कुछ बता दिया जो हमारा mobile कितना percent charge है किस wifi से connect है मतलब सब कुछ बता दिया अब दोस्तों आपको यहां पर तीन option मिल जाएंगे ठीक आप देख सकते हैं कि आपको यहां पर तीन option मिल जाएंगे फिलाल मैं सारे option के बारे में किसी और वीडियो में बता दूंगा लेकिन इ देख सकते हैं इसका lock मैं भूल गया हूं तो मैं इसको कर देता हूं side में मैं इसको touch भी नहीं करूंगा ठीक है मैं इसको touch भी नहीं करूंगा आप देख सकते हैं lock लगा हुआ है आपको मैं दुबारा दिखा देता हूं आप देख लीजिए ठीक है अब दोस्तों आपको य यहां पर email id का password डालना है, फिर आपको next करना है, जैसे आप next करेंगे, अब आप देख सकते हैं, कि यहां पर एक option आ रहा है, erase cancel का, तो आपको erase पर click करना है, जैसे आप click करेंगे, अभी आप देखना जादू होगा, आप देख सकते हैं, कि मैं mobile को touch भी नहीं किया, और मेरा mobile automatic की switch off हो गया, मेरा mobile automatic switch off हो गया, अब हम थोड़ा सा wait करते हैं, जब तक mobile on नहीं हो जाता, दोस्तों मैं इसको touch भी नहीं किया, आप देख सकते हैं, कि mobile automatic on हो रहा है, तो हम थोड़ा सा wait करते हैं, दोस्तों आपको बता दूँ कि यह application इतनी कमाल की है ना, आप इससे पता कर स देख सकते हैं, कि हमने इस phone को touch भी नहीं किया, और अपन हो रहा है, तो हम थोड़ा सा wait कर देते हां, ओके तो आप देख सकते हैं, कि finally लगबग 4-5 minutes लगा, उसके बाद में मेरा phone कुछ इस طرح से आ गया, ठीके, अब आपको यहां पर English United State को select करना है, continue करना है, फिर आपको यहाँ पर skip करना है, ठीके मजजी सरह से बता रहा हो, आपको उसी तरह से करना है सॉरी, आपको यहाँ पर सबसे पहले इंटरनेट को connect करना पड़ेगा तो चलिए मैं wifi connect कर लेता हूँ ओके, अब दूस्तों आपको next करना है, wifi connect करने के बाद मैं आपको next करना है अबे हो जा तो जैसे आप next करेंगे अब आपको यहाँ पर वो ही email ID डालना पड़ेगा ठीक है नहीं तो आपको bypass करना पड़ेगा तो हमको जब email ID याद है तो bypass करने की जिवत क्या है थोड़ा सा time लग जाता है ओके आ गया तो हमको यहाँ पर अपनी email ID डालनी है तो चलिए हम डाल देते है अब हमको यहाँ पर password डालना है आपको फटाफट कर लेना ठीक है email ID डालके next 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 करना है जैसे आप करेंगे आपका सारा का सारा काम हो जाएगा अब यह हो जाए यार तो हम इसको skip कर देते हैं भाई ओके get started तो आप देख सकते हैं कि हमारा phone आपके सामने finally unlock हो चुका है आप देख सकते हैं कि finally unlock हो चुका है आपके सामने मैं आपको दुबारा lock करके दिखा देता हूँ ओके तो आप देख सकते हैं कि आपके सामने हमारा phone finally unlock हो चुका है तो दोस्तो इस तरीके से अगर आपके किसी phone में lock लग जाता है लेकिन आपको ध्यान रखना है जो उस phone की email ID आपको पता रहनी चाहिए अगर आपको नहीं पता है तो आप नीचे comment section में comment करके बताना हम एक अलग को subscribe करना मिलते हैं next video में बाई